ओके, सो गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं अनुराग दीक्षित आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने official YouTube channel Pathshala railway exam में। उम्मीद है मेरी आवाज़ आप सभी तक पहुंच रही होगी। तो देखिए, आज का दिन जो है तारीख 14 है, महीना जून का है और रेलवे ntpc जिसका CBT 2 के लिए इतने दिन से इंतजार चल रहा था, कभी डेट आती थी कभी वापस चली आती थी, उसका आज तीसरा दिन है एग्जाम का। और आज ही एक बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। वो खुशखबरी क्या है उसको मैं बताने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को एक बात बता देता हूं कि आज अपने इस मॉक का सेट नंबर 15 हम लोग सॉल्व करेंगे, 15वां नंबर सेट सॉल्व करेंगे। और इसमें मैं आपको वो 35 क्वेश्चन कराता हूं जो कि रेलवे के एग्जाम में, जैसा कि आप लोग अगर रेलवे का एग्जाम दे रहे होंगे या जो अभ्यर्थी आगे देंगे अभी, उनको पता होगा कि कितना इंपॉर्टेंट बात है ये। अच्छा, अब खुशखबरी क्या है उस पर मैं बात करता हूं। अपना अभी इस अध्याय को, 15वें अध्याय को शुरू किया जाएगा। खुशखबरी क्या है उसको भी थोड़ा सा सुन लीजिए। आज भारतीय प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के द्वारा एक उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया है कि अगले 1.5 साल में 1.5 इयर्स में 10 लाख रोजगार देने की बात कही गई है। कितने? 10 लाख रोजगार। तो अगर देखो इस बात को अगर सच्चाई से माना जाए और समझा जाए तो बहुत ध्यान से समझने की बात है कि अगले 1.5 साल में 10 लाख रोजगार दिए जाएंगे, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों ही वे में। डायरेक्ट अगर मान भी लिए जाए कि कुछ रोजगार देते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा संख्या में इस 10 लाख में मैं ऐसा समझ के चलता हूं कि अगर मैं इनडायरेक्ट रोजगार इससे हटा देता हूं तो मैं ऐसे भी समझ सकता हूं कि 80% रोजगार तो डायरेक्ट होंगे। 80% मतलब 8 लाख रोजगार तो मैं इसे डायरेक्ट मानकर चल रहा हूं। ठीक है, आप लोग भी कमेंट करते रहो ताकि मुझे ये पता चलता रहे कि आपकी राय क्या है इस विषय में। ठीक है, तो जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है उनके अलग अलग डिपार्टमेंट में अब जो वैकेंसी आएंगे उन वैकेंसीज में भरने का प्रोसेस भी होगा विद इन 1.5 ईयर। ठीक है, तो ये खुशखबरी है। तैयारी अगर आपकी मध्यम चल रही है तो उसको स्पीड बढ़ाइए, और स्पीड बढ़ाने के साथ साथ अगर आपको ऐसा लगता है कि मैथ्स की वजह से आपका सिलेक्शन रुक रहा है तो उसको थोड़ा सा बूस्टअप दीजिए। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन की। और आज का अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। आपका अपना पहला क्वेश्चन जो है त्रिकोणमिति से पूछा गया है और इस सवाल को देख लेते हैं और देखते हैं कितने बच्चों के द्वारा इसका उत्तर दिया जाएगा। फटाफट से इस सवाल को करते हैं। लिखा है 2 cos pi by 2 minus theta plus 3 sin pi by 2 plus theta minus 3 sin theta plus 2 cos theta बराबर क्या आएगा। देखिए cos 90 minus theta क्या होता है, sin theta, तो मैं इसको लिख सकता हूं 2 sin theta. हालांकि लिखने की जरूरत नहीं, फिर भी मैं लिख के बता दे रहा हूं। इसको मैं लिख सकता हूं 2 sin theta, और sin 90 plus theta को क्या लिखा सकता है, cos theta, तो ये हो गया प्लस में 3 cos theta.
3 cos theta, minus अंदर भेजते हैं तो माइनस का 3 साइन थीटा हो जाएगा और माइनस के साथ ये माइनस का 2 कॉस थीटा बना देगा। 3 कॉस थीटा में से 2 कॉस थीटा माइनस करेंगे, सिर्फ कॉस थीटा बचेगा। और देखिए सर प्लस का 2 साइन थीटा और माइनस का 3 साइन थीटा, यहाँ पर आपको माइनस का साइन थीटा दे देगा, तो उत्तर क्या बन जाएगा, cos theta minus sine theta इस सवाल का सही उत्तर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, cos theta minus sine theta, यानी ऑप्शन ए की तरफ जाना उचित रहेगा इस सवाल के लिए पर्टिकुलर। क्या बोलती है पब्लिक, जल्दी से बताने का, कमेंट करते रहो, कमेंट में आपके रुकावट नहीं आएगी। भले मैं नाम देख रहा हूं, कमेंट पढ़ रहा हूं, लेकिन मैं आज रिप्लाई हो सकता है ना कर पाऊं, क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा स्पीड से कराना चाहता हूं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ये है आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा। प्लीज देखिए ध्यान से और पढ़कर अच्छे से उत्तर बताइए, ठीक है। अगला सवाल क्या कहता है, यदि 10 संख्याओं का समांतर माध्य, समांतर माध्य इन the sense आप ये कह सकते हो अर्थमेटिक मीन, या you can say कि एवरेज दिया हुआ है कितना, 35, और प्रत्येक संख्या में अगर 2 जोड़ दिया जाए तो उन संख्याओं की नई श्रेणी का माध्य क्या हो जाएगा। अब इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो। आपने अगर कॉन्सेप्ट पढ़ा है एवरेज का, तो अगर एवरेज पहले वाला जितना है, जैसे कि यहां पर 35 था, प्रत्येक संख्या में जो भी ऑपरेशन किया जाता है जितने नंबर से, ऑपरेशन का मतलब जोड़, ऑपरेशन का मतलब यहां से डॉक्टर वाला नहीं है, जोड़ घटाना गुणा या भाग किया जाएगा प्रत्येक संख्या में, चाहे वो किसी भी संख्या से, 2 से किया जाए, 3 से किया जाए, 4 5 6 7 8 से, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एवरेज के। तो जैसे यहां पर इस सवाल में ये कहा गया है कि प्रत्येक संख्या में 2 जोड़ दिया जाता है, तो इसका मतलब जो नया एवरेज बनेगा ना तो वो भी 2 ऐड होकर आ जाएगा, तो न्यू एवरेज क्या हो जाएगा, सीरीज का नया एवरेज क्या हो जाएगा, 37। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर इसका बेसिक बता दीजिए, क्योंकि कमेंट मेरे पास आते रहते हैं और उनका ये कहना होता है कि सर थोड़ा सा बेसिक भी बता दिया करिए। देखिए अगर मैं आपको बोलूं कि 10 संख्याओं का औसत 35 है तो उनका सम कितना होगा, 350, और प्रत्येक संख्या में अगर आप 10 जोड़ देते हो तो प्रत्येक संख्या में 10 जोड़ने का मतलब क्या होगा, नई संख्या का जो औसत होगा। प्रत्येक संख्या में 10 जोड़ने का मतलब, 2 जोड़ने का मतलब होगा जितनी भी संख्याएं हैं, यानी कि कितनी संख्याएं थी, 10 संख्याएं, और हर संख्या में 10 जोड़ रहे हैं, तो अगर हर एक संख्या में 10 जोड़ा गया तो जोड़ना कितना पड़ेगा, टोटल 20। तो जो पहले योग था 350 का, अब उसमें 20 जोड़कर टोटल योग बनेगा 370। कितनी संख्याओं का है ये 370 भी 10 ही संख्याओं का है, तो नया एवरेज क्या बन जाएगा, 37। तो ये प्रोसेस आपको करने की आवश्यकता नहीं है, आप कॉन्सेप्ट को समझो और करो इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
This is the question number third, बहुत ध्यान से देखिएगा, अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, चलिए, त्रिभुज से संबंधित विषम कथन का चुनाव करिए, यानी कि ऑड स्टेटमेंट आपको देखना है जो कि त्रिभुज से संबंध में ना आता हो। पहले कह रहा है सबसे लंबी भुजा सबसे बड़े कोण के विपरीत होती है। जी हाँ, बिल्कुल सही है कि अगर कोई ट्रायंगल होता है तो उसका जो एंगल सबसे बड़ा है उसके सामने की उसकी भुजा भी सबसे बड़ी होती है, बिल्कुल सही कहा गया है। दूसरे कथन पर चलते हैं, त्रिभुज का बाह्य कोण सम्मुख आंतरिक कोणों के योग के बराबर होता है। बिल्कुल सही बात है कि जैसे मान लीजिए ये बाह्य कोण है x, इसको y मान लेते हैं और ये z मान लेते हैं, तो ये जो x होगा ये y plus z होता है। तो बाह्य कोण सम्मुख आंतरिक कोणों के योग के बराबर होता है, ये भी बात सही है। थर्ड वाले पर आते हैं, कोई दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है, बिल्कुल सही बात है। अगर त्रिभुज है, इसकी दो भुजाएं A और B दी हैं और ये C दी है, तो आप ये कह सकते हो कि A plus B का मान हमेशा C से बड़ा होगा, या फिर आप ये कह सकते हो B plus C का मान हमेशा A से बड़ा होगा, या ये कह सकते हो C plus A का मान हमेशा B से बड़ा होगा। तो त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी से बड़ा होता है, तो ये भी बात सही है। इसका मतलब अब चौथा ही ऑप्शन ऐसा होगा जो त्रिभुज के लिए विषम होगा, क्योंकि 4 में से 3 ऑप्शन तो अपने सही साबित हो रहे हैं, तो बचा कौन सा होगा? चौथा ना, जो विषम होगा। क्या कहती पब्लिक? फटाक से जवाब दीजिए, कमेंट करो फटाफट, जल्दी से कमेंट करिए। क्या मेरी बात सभी को समझ में आई ऑप्शंस के साथ? क्लियर है ना? नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर चौथा। यहाँ पर कुछ सारणी टाइप की आपको दिख रही है जो कि 4 से 6 क्वेश्चन के लिए है। क्वेश्चन नंबर 4 से 6 के लिए ये एक सारणी दी है। मैं यहाँ पर सारणी आपको दिखाता हूँ ताकि क्वेश्चन नीचे का आपको दिखाई दे, ठीक है। ये सारणी है और नीचे का क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन, औसत अधिकतम अंक किसने प्राप्त किए हैं? औसत अधिकतम अंक किसने प्राप्त किए हैं? श्याम ने, सुनील ने, जगदीश ने, राजेश ने। पांच अलग अलग सब्जेक्ट हैं, उनके मार्क्स दिए हुए हैं, उसके बाद ये बताना औसत कितने प्राप्त। तो देखो सब्जेक्ट कितने हैं, 1 2 3 4 5। इसका मतलब ये है कि सभी सब्जेक्ट के मार्क्स को ऐड करेंगे और उसके बाद नंबर ऑफ सब्जेक्ट से डिवाइड करेंगे। यानी कि हमको ये तो पता है कि चाहे श्याम के लिए हो, सुनील के लिए हो, जगदीश के लिए हो या फिर राजेश के लिए हो, जो भी डिवाइड करने वो आएगा सम, उसको हमें 5 से विभाजित करना ही पड़ेगा, सभी में 5 से। तो 5 से जब विभाजित करना है तो हम इसके चक्कर में पड़ेंगे ही नहीं, मैं सिर्फ ये निकालूंगा कि योग कितना आ रहा है। तो चलिए योग निकाल लेते हैं। 5 से डिवीजन करना है, जो बड़ा होगा वही बड़ा होगा, ठीक है ना। देखिए 6 5 11 4 15 5 20 और 4 24, 240 ये हो गया। उसके बाद 9 और 1 10 5 5 10, 240 और 20, यानी कि यहाँ पर योग आएगा 260 का। कितना आ जाएगा? 260 का। एक बार और चेक कर लो, 6 5 11 11 4 15 5 20 20 और 4 24, 240, 5 5 10 और 9 और 1 10, 260 का योग आया। इसके लिए बात करते हैं, 6 5 11 11 6 17 5 22 6 28 280, 9 और 1 10 290 और 295, इसका योग हो गया 295। किसका?
सुनील का। जगदीश के लिए बात कर लेते हैं, 4 3 7 3 10, 10 4 14 और 3 17, 9 और 1 10 और उसके बाद 5 5 10 यानी कि 20 और 190 इसका योग हो गया। और बात करते हैं आखिरी में राजेश के लिए, तो 5 5 10, 5 15, 5 20, 20 6 26, 260 ये हुआ। 7 2 9 और 1 10, 10 और 5 15, 260 और 15 275 योग इसका हुआ। अब अगर सभी को 5 से डिवाइड करोगे तो एवरेज इसी रेशियो में तो आएगा, मतलब जो सबसे बड़ा होगा उसका औसत सबसे ज्यादा होगा। तो सबसे ज्यादा नंबर किसका दिखाई दे रहा है सर? सबसे ज्यादा नंबर हमें दिख रहा है 295 जो कि सुनील का है। तो आप कह सकते हो कि सुनील का औसत सबसे ज्यादा होगा, मैक्सिमम होगा, ठीक है। 260, 295, 190, 275, ठीक है। अगले सवाल की ओर चलते हैं और देखिए अगला सवाल इसमें क्या है। अगला सवाल देखते हैं। अच्छा, इसी सारणी पर आधारित है, सुनील और जगदीश के कुल प्राप्तांकों का अंतर क्या है? किसका किसका? सुनील और जगदीश के कुल प्राप्तांकों का अंतर क्या है? तो देखो सुनील के कुल प्राप्तांक क्या होंगे और जगदीश के कुल प्राप्तांक क्या होंगे, इसका अंतर पूछ रहा है। सुनील के प्राप्तांक 295 आए थे, कितने आए थे याद है? कमेंट करो फटाक से, पिछला डेटा भी याद रखना जरूरी है। 295 ही थे और शायद इसका 190 था, लेकिन फिर भी कर लेते हैं। 6 5 11, 11 6 17, 17 5 22 और 6 28, 280, 9 और 1 10, 280, 295, इसका जो योग है 295 था। अब जगदीश का देख लेते हैं, 3 4 7 3 10 3 13 4 14, 13 और 4 17, ठीक है। 3 4 7 3 10 3 13 4 17, 17 9 और 1 10 5 5 10, 190 इसका योग है। तो अगर इसका अंतर पूछा जाएगा तो इसका अंतर पड़ा है 105 का। जो डिफरेंस पूछा गया है तो डिफरेंस क्या मिलेगा, 105 का। Option number C correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट, ठीक है। सवाल नंबर छठे की ओर चलते हैं। छठा भी इसी से है और इस सवाल को देखकर आपको उत्तर बताने की कोशिश करनी है। क्या पूछ रहा है, इतिहास और भूगोल दोनों में किसके प्राप्तांक अधिकतम थे? इतिहास और भूगोल, यानी कि इन दोनों सब्जेक्ट की बात हो रही, बाकी किसी को आपको टच नहीं करना है, सभी चारों लोगों में। तो मैं ये देख पा रहा हूं किसके प्राप्तांक सबसे अधिक है। मैं डायरेक्ट कह सकता हूं कि सर ये वाले प्राप्तांक जो है ना ये सबसे ज्यादा है, क्योंकि इस सुनील के इतिहास में 59 नंबर हैं जो कि सबसे ज्यादा दिख रहे हैं, और इसके ज्योग्राफी में 61 नंबर हैं जो कि इससे थोड़ा बहुत अंतर पड़ रहा है, लेकिन वो अंतर यहां से खत्म हो जाएगा, ठीक है, आप समझिएगा। तो मैं ये कह सकता हूं कि सुनील के सबसे ज्यादा नंबर है, तो ऑप्शन नंबर बी यहां पर सुनील सही होगा। कौन सा होगा? सुनील के प्राप्तांक मैक्सिमम है। और जिसको ये लग रहा है कि सर ऐसे नहीं हम जोड़ के करेंगे, तो वो जोड़ के भी कर सकता है। 5 और 1 6, 6 5 11 116, 9 और 1 10, 6 5 11 120, बाकी ये 75 है और 7 2 9 6 5 11, ये 119 है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा प्राप्तांक किसके बन रहा है सर? 120, यानी कि सुनील के। ऑप्शन नंबर बी ही करेक्ट रहेगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी ही करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। कमेंट करते रहिए, मुझे कमेंट दिखाई देंगे, ठीक है। आप कमेंट करते रहो तो मुझे ये पता चलता रहेगा कि आप मुझसे कितना कनेक्ट हो पा रहे हो। और ये ध्यान रखना इस बार वैकेंसीज का, अपनी तैयारी मध्यम मत होने देना कि अगर कोई एग्जाम नहीं आ रहा है तो सर मैं तैयारी अभी नहीं करूंगा, जब एग्जाम आएगा डेट आएगी तब मैं तैयारी करूंगा, नहीं ऐसा मत करिएगा, ठीक है। अपनी तैयारी मध्यम मत होने देना बिल्कुल भी, कब डेट कब वैकेंसी कब क्या होने लगे अब कोई भरोसा नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 7वां नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7। चलिए, एक नाव की स्थिर पानी में चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा है, पानी की धारा की चाल 3 किलोमीटर प्रति घंटा है। पानी की धारा के विपरीत दिशा में नाव को 6 किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा? सुनना, नाव की चाल 15 है, धारा की चाल 3 है, तो अगर ये विपरीत जाएंगे तो दोनों का डिफरेंस यानी कि नाव प्लस धारा विपरीत दिशा में 12 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलेगी और इसको जाना है सिर्फ 6 किलोमीटर, तो 6/12 का मतलब इसको हाफ एन आवर लगेगा और हाफ एन आवर का मतलब होता है 30 मिनट, यानी कि उसको धारा के विपरीत 6 किलोमीटर जाने में सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट लगेंगे। ऑप्शन बी इस सवाल का भी सही जवाब होगा। इन सवालों को ऐसे ही उड़ाया जाता है, इसमें कोई बहुत ज्यादा समय नहीं लगना होता है, ठीक है। चलिए, तो आप रेलवे के पेपर को अगर आप समझ के करेंगे ना तो कठिन कुछ नहीं रहेगा। चलिए अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर नेक्स्ट, अगला सवाल। बहुत गर्मी है भाई, हालत खराब हो जाती है, क्या कहते हो तुम लोगों को लगती है गर्मी? लगती है ना? 21 अवलोकन का औसत 40 है, पहले 11 का 38, अंतिम 11 का देखो इतना, टोटल 21 अवलोकन है, यानी कि 21 और ऑब्जर्वेशन है जिनका एवरेज कितना दे रखा है, 40 दे रखा है। इसमें से पहले 11 का ऑब्जर्वेशन का जो एवरेज दिया है वो कितना दिया है, 38 दिया है, वेटेज एवरेज से लगा रहे हैं। अब देखिए इसका एवरेज सभी के एवरेज से कम है या ज्यादा है, कितना कम है? बोले सर 2 कम है, -2, 11 पर यानी कि -22, माइनस का 22। अगले 11 का जो एवरेज होगा वो कितना दिया है, अगली 11 का एवरेज जो है वो 41 दिया है, 41 दिया है। इससे ज्यादा है या कम है? सर ज्यादा है, कितना, +1, तो +1 का इफेक्ट 11 ऑब्जर्वेशन पर जाएगा तो ये +11 हो जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस आया माइनस का 11, तो जो टोटल एवरेज था उसमें से अगर मुझे यहां पर बोला गया है 11वां ऑब्जर्वेशन क्या होगा, तो उसको पर्टिकुलर 11वें ऑब्जर्वेशन को निकालने के लिए ये जो -11 आया है इसी को पूरे एवरेज में से माइनस कर लीजिए, यानी कि 40 माइनस 11 तो आ जाएगा 29, तो 11वां जो ऑब्जर्वेशन होगा वो क्या होगा आपका 29। ये है वेटेज एवरेज से सवाल को करने का तरीका, और देखिए कितनी तेजी से सवाल होते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ रहे हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सवाल नंबर 8वें के बाद 9वें सवाल पर चलते हैं।
चलिए नवा क्वेश्चन, बहुत ज्यादा टाइम नहीं देंगे, ठीक है, मेरे साथ स्पीड मिलाइए, कंधे से कंधा मिलाइए और तेजी से सॉल्व करिए। आपको बहुत ज्यादा समय लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब आप उस कैटेगरी में नहीं आते हो कि बच्चों के तरीके में सवाल करूंगा, वैसा नहीं होना है, ठीक है। एक एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, मूलों का योग और गुणनफल निकालना है। मूलों का योग मैंने अल्फा और बीटा आपको बताया, मूलों का योग होता है और इनका योग होता है माइनस का बी अपॉन ए। तो माइनस का बी यानी कि माइनस का 1, माइनस तो पहले से ही लगा था, माइनस 1 अपॉन ए का मतलब ए बी 1, तो अल्फा प्लस बीटा यानी मूलों का योग आ गया 1। अब 1 आ गया तो इसका मतलब ये ऑप्शन खत्म हो गया, ये ऑप्शन खत्म हो गया, इन दोनों में से कुछ हो सकता है। अब उसके बाद चाहिए हमको मूलों का गुणनफल अल्फा बीटा, ये होता है सी अपॉन ए। सी क्या है, माइनस का 4 अपॉन ए, यानी कि माइनस 4 अपॉन ए का मतलब ये माइनस 4 रहेगा। तो योग प्लस 1 गुणनफल माइनस 4, तो अपना जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। इसको भी खत्म कर दीजिए, डी is right answer. कौन सा, D is right answer of this question, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ रुझान लेते हैं। अगला सवाल तेजी के साथ करेंगे आप सभी लोग मिलकर मेरे साथ, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, 2 की पावर n plus 2 की पावर n minus 1 नीचे ऐसे ही दिया हुआ है, का मान क्या होगा। तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं कि 2 की पावर n plus, इस वाले पार्ट को लिख सकते हैं 2 की पावर n into 2 की पावर माइनस 1 लिख सकते हो, तभी पावर जोड़ेगी तो n minus 1 हो जाएगा। इसको देखिए, इसको लिखा मैंने 2 की पावर n multiply 2 की पावर 1 प्लस में, सॉरी माइनस है, माइनस 2 की पावर n, ये लिखा है। 2 की पावर n ऊपर से भी कॉमन आ जाएगा, नीचे से भी कॉमन आएगा, कॉमन लेके काट देते हैं। 2 की पावर n अगर कॉमन लेके कटेगा तो यहाँ पर बचेगा 1 माइनस 1 अपॉन 2, 1 माइनस 1 अपॉन 2, यहाँ से 1 बचेगा, यहाँ से 2 की पावर माइनस 1 बचेगा, नीचे उसको 1 अपॉन 2 लिखा जा सकता है, ठीक। यहाँ से 2 की पावर 1 कॉमन लेके कट गया तो नीचे क्या बचा, 2 की पावर 1 और माइनस 1, ठीक है। ऊपर देखिए क्या आ रहा है आपके पास 1/2, नीचे क्या आ रहा है 1 आ रहा है, तो 1/2 अपॉन 1 का मतलब ये 1/2 ही होगा, तो आपका जवाब होगा option number A correct answer, option number A is right answer. Clear है क्या? फटाफट से जवाब दो, सभी बच्चों से निवेदन है, फटाफट जवाब दो। इसमें कोई रॉकेट साइंस तो थी नहीं, थी? कैसा बोलते हो, थी क्या? नहीं थी ना? कमेंट नहीं दिखाई दे रहे हैं, सो जाते हो तुम लोग। सवाल नंबर 11, चलिए सवाल नंबर 11, अगला सवाल देखिए, टाइम एंड डिस्टेंस से सवाल है ये।
एक तैराक धारा के विरुद्ध 11 सही 1/4 मिनट में 3/4 किलोमीटर की दूरी तय करता है। धारा के विरुद्ध, धारा के विरुद्ध का मतलब मैंने लिखा a minus B. 3/4 metre kilometre का मतलब 750 मीटर, और इसको कितने मिनट में तय कर रहा है, 11 से 1/4 मतलब 45/4, तो 45/4 का मतलब 4 ऊपर। ये मीटर पर मिनट है, इसको किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए 50/3 से मल्टीप्लाई हो गया। किससे मल्टीप्लाई, 50/3 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, करेक्ट। अब जरा थोड़ा सा सॉल्व करते हैं और इसका काम 35 कर देते हैं। 15 से 3 बार, 15 पना 75, 50 बार, क्या कहते हो, बोलो ठीक है क्या। और यहां पर क्या आ जाएगा, सॉरी ये 3/50 होगा ना, मल्टीप्लाई 3/50, 50 से 50 कैंसिल, 3 से 3 कैंसिल, ये आ जाएगा a minus B, यानी कि धारा के विरुद्ध उसकी जो चाल हो जाएगी वो हो जाएगी 4 किलोमीटर प्रति घंटे। वहां से वापस, वापस का मतलब आने का मतलब जब धारा के विरुद्ध जा रहे थे और जब वापस आओगे तो धारा के साथ वापस आओगे, यानी कि a plus B की बात कर रहा है। और a plus B में क्या कह रहा है, 4.5 मिनट में सेम डिस्टेंस कवर करी, यानी कि 750 मीटर की दूरी वो 4.5 मिनट में करता है। 4 दूनी 8 1 9/2, तो 2 ऊपर आ गया। इसको भी मीटर किलोमीटर प्रति घंटे में बदलने के लिए 3/50 से मल्टीप्लाई, समझना। 0 से 0 को कैंसिल कर दिया, 5 से इसको काटते हैं 15 बार में, 3 से काटा 5 बार में, 3 से काटा 3 बार में, ये कैंसिल हो गया। तो अपने पास क्या आ रहा है, 5 दूनी 10 आ रहा है ना, 5 दूनी 10। आपसे क्या पूछ रहा था, शांत जल में तैराक की चाल क्या होगी। क्या मेरी यहां तक बात समझ में आ गई है सभी को? पहले तो इतनी बात का जवाब दे दो, आ गई हो तो बताओ, नहीं आई हो तो बताओ। किसी को ये पता चला ना कि 3/50 से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं? अगर ये कंफ्यूजन है तो वो भी दूर कर देते हैं। देखो किलोमीटर प्रति घंटे, 1 किलोमीटर में 1000 मीटर होता है और 1 घंटे में 60 मिनट होता है। कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट। 0 से 0, 2 से 50 बार, 2 से 3 बार, यानी कि किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब हो गया 50/3। क्या हो गया, 50/3। तो यहाँ पर मीटर प्रति मिनट दिया था, ये हो गया किलोमीटर प्रति घंटे को अगर आप मीटर प्रति मिनट में बदलना चाहते हैं तो इसमें आप 50/3 से गुणा कर लें, और मीटर प्रति मिनट को किलोमीटर प्रति घंटे में बदलना चाहेंगे तो 3 ऊपर 50 नीचे, वही लिखा 3/50। ठीक, फिर से चेक कर लो। 0 से 0 काटोगे, 5 से काटोगे 15 बार में, 3 से काटा 5 बार, 3 से 3 बार, 3 से 3 कट गया, 5 दूनी 10 आ गया। अब आपसे पूछा था शांत जल में तैराक की चाल, तैराक का मतलब तैरने वाले की, तो दोनों को जोड़कर 10 प्लस 4 को जोड़कर 2 से डिवीजन कर देंगे तो अपना उत्तर आ जाएगा 7। कितना आ जाएगा, 7। एक ऑप्शन बढ़ा लीजिए, 7 किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, किसकी चाल पूछ रहा था, इसी के तो पूछ रहा था ना।
विरुद्ध गया, वापस आने में धारा के साथ हो गया। ऑप्शन क्यों नहीं मैच हो रहा है? धारा के साथ हो गया, धारा के साथ में मतलब 450 मीटर को 9/2 4.5 मिनट, 9 ऊपर 2 नीचे 3/50, सही तो है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, क्लियर है? बोलो हाँ या ना, यस और नो का जवाब दो फटाफट से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये है आपका अगला सवाल। चलिए जी अगला सवाल देखिए ध्यान से और बताइए फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए ध्यान से और बताइए जल्दी से कि अगला सवाल क्या उत्तर देगा। फटाक से देखो, फटाक से बताओ। बहुत गर्मी है भाई। चलिए, आपको पता है ना कि ऐसे जब कंटिन्यूअस फ्रैक्शन होती है तो उसको सॉल्व करने का मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया था, उसमें इन दोनों को पहले लिख लेते हैं। तो ये लिखा गया x, फिर 1 अपॉन x, 1 minus x, ठीक इस तरीके से। उसके बाद देखो प्लस के साथ 1 कितनी बार लिखा है, बोले सर 2 बार लिखा है, 2 बार, प्लस 1 आगे भी प्लस 1। बहुत ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, प्लस 1 आगे भी प्लस 1। अब क्या करना होता है, इसका इसमें मल्टीप्लाई करके इसको जोड़ देते हैं। तो मल्टीप्लाई करोगे तो सेम रहेगा, इसको जोड़ोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, अपने पास 1 बचेगा। इसका मल्टीप्लाई इसमें, एक का मल्टीप्लाई एक में तो एक ही रहेगा, उसको इसमें जोड़ोगे तो अगला पद जो आ जाएगा 2 माइनस एक्स। क्या मेरी ये बात समझ में आई? क्या मेरी ये बात समझ में आई? अब इसको लिखने का जो तरीका है ना, मेन मुद्दा वहां पर आता है, लिखेंगे कैसे इसको, जो लिखने का तरीका है ना वही मेन मुद्दा है। तो जल्दी से बताओ कैसे लिखोगे और क्या आपका उत्तर आएगा, फटाक से बताओ। देखो यहां तक की वैल्यू को जब हम सॉल्व कर चुके हैं, यहां तक की वैल्यू को, तो जब इसको आप लिखोगे तो इसको लिखने का तरीका होता है ये वाली वैल्यू बटे में 2 माइनस एक्स, ठीक। लेकिन ऊपर क्या लिखा था 2x, तो अब ऊपर जो आया है 2x लिख करके आया है, तो 2x और यहां तक सॉल्व करने पर 1 अपॉन 2 माइनस एक्स, ये बराबर किसके दिया हुआ था, ये बराबर दिया हुआ था 1 के, किसके बराबर दिया था 1 के। सॉल्व करके उत्तर निकालना है, काम खत्म करना। फटाक से बताओ आंसर क्या आएगा। इसको इधर लेते जाओ, ये पूरा हिस्सा जो है ना आपको दिख रहा है ना, इसको इधर लेते जाओ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्या मिलेगा, 2x बराबर 1 अपॉन 2 माइनस एक्स। सॉल्व करिए इसको फटाक से। सॉल्व करने पर इधर आ जाएगा 4x, इधर सॉल्व करोगे तो कितना मिल जाएगा 2 माइनस एक्स है। कुछ गड़बड़ हुई क्या? गर्मी इतनी काम नहीं कर रहा दिमाग। 2x upon 1, नहीं ठीक है, उल्टा लिख दिया।
इसको लिखोगे 2 माइनस एक्स अपॉन 1, और ऊपर ऑलरेडी आपके क्या था 2x, तो 2x upon 2 minus x बराबर में 1। इसको इधर भेजिए, 2x बराबर क्या हो गया 2 माइनस एक्स, ये इधर आ जाएगा तो 3x हो जाएगा बराबर 2, तो x का मान क्या आ जाएगा 2/3, क्या आ जाएगा 2/3। तो ऑप्शन नंबर अपना B is right हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन, बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि x की वैल्यू क्या आ जाएगी 2/3। ठीक है, लिखने का तरीका क्या होगा, यहाँ तक की वैल्यू को जब आप लिख रहे होगे, यहाँ तक की वैल्यू को मैंने ऊपर भी ले लिया ना, सवाल ऐसा बनता था जब याद हो, 1 माइनस 1 अपॉन 1 माइनस 1 अपॉन या 1 प्लस ऐसे करके बनता था, तो मैंने पूरा उसको ऐड कर लिया, ठीक है, इसलिए आया था वो। तो जब ऊपर की इस हिस्से को छोड़कर केवल यहाँ तक की वैल्यू लिखनी है तो सबसे लास्ट वाले जो वैल्यू आपके पास आई है उसको हमेशा ऊपर लिखते हैं 2 माइनस एक्स, और उससे पहले वाली को नीचे लिखते हैं, इस तरीके से लिखते हैं। और अगर इसको भी इंक्लूड करना होता है तो इसको पहले लिखते हैं, इसको नीचे लिखते हैं। ठीक है, क्लियर है ना मेरी बात? Very good. Next question देखिए, 12वें के बाद सवाल नंबर आता है 13। हाँ, ये देखिए सवाल नंबर 13, ये सवाल नंबर 13 मैंने कल के सेट में कराया था, कल के सेट में कराया था, इसका आंसर ऐसे ही देना होगा फटाक से। कल के सेट में कराया था, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर आया था, याद है। तो आज जो सेट नंबर 15 है ये क्वेश्चन है सेट नंबर 14 में, तो जितने भी बच्चों को इसको देखना हो वो सेट नंबर 14 को जरूर जरूर देखें, तो उसमें ये क्वेश्चन कराया हुआ है, कल ही कराया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल नंबर 14वें पर आते हैं। ये है आपका 14वां सवाल, क्वेश्चन नंबर 14, 14वां सवाल देखिए, सवाल नंबर 14 क्या कह रहा है, कमेंट नहीं है, ओहो हो हो, सवाल नंबर 14 देखिए ध्यान से। 120 लीटर दूध और पानी के मिश्रण में केवल 25% पानी है। 120 लीटर में 25% पानी है, यहाँ लिखता हूँ मिल्क, यहाँ लिखता हूँ वाटर। 25% पानी का मतलब 30 पानी 90 वाटर। रेशियो क्या है 3 और 1 का, ठीक है, रेशियो क्या है 3 और 1 का। दूध वाले ने इस मिश्रण का 20 लीटर बेच दिया, 20 लीटर बेचा तो इसका मतलब ये जो 3 और 1 के रेशियो में गया है ये 20 लीटर ही गया होगा, तो 3 और 1 4, 4 का मान 20 यानी कि 15 लीटर दूध बेचा होगा। इसमें से इस 20 लीटर में 3 और 1 का रेशियो था, जो 20 लीटर बेचा है उसमें से 15 लीटर दूध बेचा होगा, 5 लीटर पानी बेचा होगा। इतनी बात समझ में आ गई? आ गई सर। अब देखो 15 लीटर इसमें से दूध खत्म कर दो, इसे यहाँ से 5 लीटर पानी खत्म कर दो, तो ये बचेगा 75 लीटर दूध और यहाँ से बचेगा 25 लीटर पानी। अब बात बहुत ध्यान से सुनना। शेष मिश्रण में 16.2 लीटर दूध और शुद्ध पानी 3.8 लीटर मिलाया गया, मतलब कि इसमें दूध मिलाया जा रहा 16.2 लीटर और पानी मिलाया गया 3.8 लीटर। अंतिम मिश्रण में पानी का प्रतिशत क्या है? पानी का प्रतिशत अंतिम मिश्रण में यही पानी होगा ना टोटल, इतना ही पानी होगा, 25 और 3 28.8 पानी होगा टोटल। कितने मिश्रण में, ध्यान से सुनो, ये भी जुड़ेगा और ये भी जुड़ेगा, है ना। तो 25 75 100 तो हो ही गया, 16 3 19 और ये मिलाएगा तो एक 20 हो जाएगा। देखो 16 और 3 19 तो दिख रहा है, दशमलव 2 दशमलव 8 मिलकर 1 बना देगा, 19 और 1 20 हो जाएगा, ये पूरा 20 हो गया। 75 और 25 100, यानी कि 120% निकालना है, गुणे 100, 5 से 20 से 5 बार, 20 से 6 बार, 6 से उसको डिवाइड करते हैं, 6 चौको 24, 4 6 8 48, 48 पंचे 240 होता है एक अंक पर दशमलव, यानी कि 24% आपका उत्तर आएगा कि ये 24% होगा। कितने परसेंट होगा? 24%। कितने परसेंट होगा? 24%। समझ में आई बात? बोलो हाँ या ना। स्पीड का असली अंदाजा आपको तभी होगा जब, मैं हर एग्जाम में कह रहा हूँ, हर सेट में कराने में कह रहा हूँ, स्पीड का असली अंदाजा आपको तभी होगा जब क्वेश्चन को कराते वक्त आपका पेन ना रुके, तो आप समझो आपके पास स्पीड भी और कैलकुलेशन भी। अगर रुक गया तो समझो फिर ना तो स्पीड ना कैलकुलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूँ, ठीक है। ये बात याद रखना, मेरी दिमाग में गांठ बांध लो। 15 नंबर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15। चलिए इस सवाल को चेक करते हैं। पसीना देख रहे हैं सर, हालात, टी शर्ट भीगी पड़ी है, लाइट नहीं आ रही इस वक्त, पढ़ा रहा हूं फिर भी, और तुम लोग उसका सिला ये दे रहे हो। शेयर करो, जितने भी बच्चों ने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया प्लीज एक बार शेयर करिए फटाक से। एक नाव की गति, नाव ए की गति नाव बी की गति से 2 किलोमीटर प्रति घंटे कम है। नाव ए को धारा की दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी तय करने में नाव बी की तुलना में 30 मिनट ज्यादा लगते हैं। यदि धारा की गति नाव ए की गति का 1/3 हिस्सा हो तब नाव की गति क्या होगी? धारा की गति नाव ए की गति का 1/3 हो, इसका मतलब यह है कि जो नाव ए की गति होगी, स्पीड ऑफ ए, जो नाव ए की गति होगी, सुनो, जो नाव ए की गति होगी उसका 1/3 है, इसका मतलब नाव ए की गति 3 से कटने वाली होनी चाहिए। तो मैं ये बोल देता हूं कि नाव ए की गति अगर 3 से कटने वाली होती तो थोड़ी देर के लिए 6 मान लेता हूं। अगर ये 6 है तो बी की गति इससे 2 किलोमीटर प्रति घंटे ज्यादा है, यानी कि 8 हो गई, ठीक है। थोड़ी देर के लिए मान लो, तुम 3 से कटने वाली कोई भी संख्या मान सकते हो, लेकिन ये देखते हुए कि हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या हैं। हालांकि ऑप्शन नाव बी के लिए है, लेकिन तुम ए के लिए भी इनमें से चुनाव कर सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली बी आएगा ए से ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नाव ए को धारा की दिशा में 20 किलोमीटर जाना। अच्छा, अब धारा की गति क्या होगी, जो कि ए की गति का 1/3 था, इसका मतलब धारा की गति 2 हो जाएगी।
हो जाएगी, ठीक है। ए को धारा की दिशा में 20 किलोमीटर जाना है, धारा की दिशा में 20 किलोमीटर जाना है तो 6 + 2 8 से जाएगी, 4 पंचे 20, 4 दूनी 8, यानी इसको 2.5 घंटे लगेंगे। किसको? नाव ए को धारा की दिशा में 20 किलोमीटर जाने में। बी को धारा की दिशा में जाना है 20 किलोमीटर, सेम डिस्टेंस कवर करनी है 20 किलोमीटर, लेकिन इसकी गति क्या होगी? 8 और 2 10, तो इसको 2 ही घंटे लगेंगे। और ये सवाल में कहा भी गया था, आपको अगर याद हो, कि नाव ए को बी की अपेक्षा 30 मिनट ज्यादा लगते हैं। दिख रहा कहीं? बोले हाँ सर दिख रहा है, 30 मिनट ज्यादा लगता है, और यहाँ भी 30 मिनट ज्यादा ही लग रहे हैं। तो इसका मतलब ये तभी पॉसिबल है जब नाव बी की गति जो होगी वो 8 किलोमीटर प्रति घंटे होगी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यस और नो? हाँ सर बिल्कुल समझ में आया। नेक्स्ट, अगला सवाल, सवाल नंबर 16, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। समझ पा रहे हो ना, स्पीड के साथ बढ़ना पड़ेगा, पेपर का समय चल रहा है। आप तो मन ये ना सोचना कि सर जी फिर हमको वो एक्स और बेसिक वाला हिस्सा बताएंगे, ऐसा हो ना पाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? कुछ बच्चों के आंसर इसमें भी गलत आ रहे हैं। वाह, मौज कर दी बेटे, मौज कर दी तुमने। इसके पहले वाले सवाल का भी उत्तर गलत दी हो तुम, बताने के बावजूद। नाम लेके कहें तभी मानोगे क्या? किसी भिन्न का हर उसके अंश से 11 अधिक है। सबसे पहले इसी बात को चेक कर लो कि कौन सी फ्रैक्शन ऐसी है जिसमें उसका हर जो है उसके अंश से 11 अधिक है। क्या हर अंश से 11 अधिक है? नहीं। क्या हर अंश से 11 अधिक है? नहीं। क्या हर अंश से 11 अधिक है? नहीं। क्या हर अंश से 11 अधिक है? यही आंसर हो गया। बाकी कुछ मत पढ़ो, कुछ मत पढ़ो, सवाल खत्म है। यही फ्रैक्शन ही जब पहली कंडीशन को ही सेटिस्फाइड कर रहा है, केवल वही है, तो उसके लिए कुछ आगे पढ़ना ही नहीं है। नेक्स्ट, अगला सवाल 17, देखिए क्वेश्चन नंबर 17, पढ़ो आराम से, खूब दही खाए हो ना घर पे। 17 नंबर सवाल पढ़ो, दही का सवाल है, दिख रहा है ना? 17 नंबर सवाल दही वाला सवाल दिख रहा है। प्रत्येक वर्ष चीनी के भाव में 60 रुपए प्रति किलोग्राम की वृद्धि होती है, 60 रुपए पर केजी पर ईयर, जबकि दही के भाव में 20 किलोग्राम 20 रुपए पर केजी की वृद्धि होती है। 1993 में चीनी और दही के भाव ये थे, यानी कि चीनी की भाव था 1040 रुपये और दही का भाव था 1260 रुपये, ठीक। चीनी बढ़ती है 60 रुपये पर केजी के हिसाब से, दही बढ़ता है 20 रुपये पर केजी के हिसाब से। यानी कि ये देखो, चीनी और दही की वृद्धि जो है वो एक वर्ष में, एक साल में 40 रुपए कवर कर रही है, एक साल में 40 रुपए कवर कर रही है, कर रहा है नहीं, एक साल में चीनी की वृद्धि दही की वृद्धि में 40 रुपए बढ़कर आ रही है। और टोटल इनके बीच का डिफरेंस जरा देख लीजिए, उसी को कवर करना होगा, यानी 20 ये और 220 की वृद्धि को कवर करना है। तो 220 की वृद्धि को अगर तुम 40 के हिसाब से कवर करोगे तो 4 पंचे 20, 5 दशमलव कुछ वर्ष लगेंगे, यानी कि छठवां वर्ष ऐसा होगा जिसमें चीनी का मूल्य दही के मूल्य से ज्यादा हो जाएगा, छठवां वर्ष। और 1993 में ऐसा हो रहा था, तो 1993 से अगर मैं 6 वर्ष बाद की बात करूंगा तो मुझे लगता है कि ये वर्ष 1999 होगा। ऐसा कौन सा वर्ष होगा? 1999। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, option number C is right. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर 18। बाप रे बाप भाई साहब, हद हो गई, गर्मी ने तो ऐसी तैसी कर डाली आज, लाइट भी नहीं आ रही है, कुछ हो भी नहीं सकता है। चीनी के भाव 6 रुपये पर केजी से 7.5 रुपये प्रति किलोग्राम होने पर किसी गृहिणी को अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कटौती करनी होगी जिससे इस मद पर आर्थिक भार में अंतर ना आए, ये ध्यान रखना है। यानी कि जो चीज 6 की थी वो 7.5 की हो गई, तो आप ऐसे समझो कि दशमलव घटा के 0 बढ़ा लो, 15 चौको 60, 15 15 75, यानी कि 4 की चीज 5 में हो गई है। लेकिन अब आर्थिक उसमें अंतर नहीं आना चाहिए, तो 5 से 4 पर वापस जाना है, एक कम करना पड़ेगा 5 पर, 1/5 का मतलब होता है कि सर उसमें 20% की आपको कमी करनी पड़ेगी। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। बहुत सिंपल सा सवाल था और बहुत बेसिक सवाल था, बहुत समय देने की जरूरत थी भी नहीं इस सवाल में। सवाल नंबर 19, सवाल नंबर 19 टाइम एंड वर्क का प्रश्न है, आपको दिख रहा होगा सवाल नंबर 19। ठीक है, क्या एक कह रहा बच्चा कि सर जी तेज पढ़ा रहे हैं, 35 मिनट में 19वां क्वेश्चन है, अभी भी अगर हम तेज पढ़ा रहे हैं तो फिर इसे तेज नहीं कहा जाता, इसे कहा जाता है धीमे। हर प्रश्न के लिए लगभग मैं 2 से 1.5 मिनट प्रश्न दे रहा हूं आपको। ठीक है, ए बी किसी कार्य को 8-10 घंटे में समाप्त कर सकते हैं यदि वे एक के बाद एक करके 1 घंटे काम करें। पहले ए 10 बजे प्रातः से कार्य करना शुरू करता है, उसी दिन शाम कितने बजे काम समाप्त होगा। एलसीएम हो गया 40, ए की क्षमता आ जाएगी 8 पंचे 40, बी की क्षमता आ जाएगी 10 चौको 40। शुरुआत ए ने की, पहले ए ने काम किया, फिर बी ने काम किया, फिर ए ने काम किया, फिर बी ने काम किया, काम इस तरीके से चल रहा है। तो आप देखो 2 घंटे में काम 9 हो रहा है। कितना काम हो रहा है? 2 घंटे में 9 काम हो रहा है। ठीक है, तो यही बात आपको समझनी है केवल। 2 घंटे में कितना काम हुआ है? 9 काम। हमें करना कितना है? 40। मैंने यहाँ पर 4 से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ भी 4 से मल्टी, यानी 8 घंटे में 36 काम हो गया। अब काम बचा है 4। इस 4 काम को करने के लिए बारी किसकी है सर? पहले वाले, यानी कि 5 के हिसाब से काम होगा, एक ही बारी थी। 8 घंटे ही लग चुके थे, यानी 8 घंटे 4/5 मिनट या सेकंड के बाद, मिनट था या घंटे थे, हाँ घंटे के बाद काम पूरा होगा। शुरुआत हुई थी 10 बजे से, 10 से 8 घंटे के बाद शाम को 6 बज रहा होगा, और वो भी 4/5, 4/5 का मतलब 48, 12 से अगर मल्टीप्लाई कर लोगे, 60 से मल्टीप्लाई कर लोगे तो 12 पंचे 60, 12 चौको 48, यानी कि 6:48 पर वो काम समाप्त होगा। 6:48 पर क्या होगा, काम की समाप्ति हो जाएगी। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही जवाब होगा। 6:48 पर कार्य की समाप्ति हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। चलिए, यदि किसी वर्ग का वर्ग ABCD का विकर्ण AC की लंबाई 5.2 सेंटीमीटर है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? वर्ग का विकर्ण दिया, क्षेत्रफल पूछ रहा है। अगर वर्ग का विकर्ण दिया और क्षेत्रफल पूछता है तो क्या लिखते हैं, d²/2। क्या लिखते हैं, d² by 2, यानी विकर्ण का स्क्वायर बाई 2। तो 5.2 गुणे 5.2 बटे 2, 2 से काटोगे 2.6, 26 दूनी 52, 2 हासिल 5, 26 पंचे 130 और 5 135, 1352 और 1 और 1 2 अंक पर दशमलव हो जाएगा, यानी कि 13.52 आपका सही जवाब होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। कौन से ऑप्शन में दे रखा है? Option number B is correct for this question. Next 21 number question. चलिए फटाफट इसी तरीके से आप करो मेरे साथ, मजा आएगी आपको। किसी वृत्तीय पहिए की त्रिज्या 1.75 मीटर है, 11 किलोमीटर की दूरी को तय करने में इसे कितने चक्कर लगाने? 11 किलोमीटर का मतलब 11,000 मीटर की दूरी तय करनी है। 1 मीटर में चली गई दूरी परिधि कहलाती है। परिधि का मतलब हो गया 2 पाई are, are का मतलब 1.75, 7 से डिवाइड करते हैं, 7 दूनी 14, 7 पंजे 35, 2 अंक पर दशमलव, ठीक है। यहां पर हो जाएगा तुम्हारा 11 मीटर, एक चक्कर में चली हुई दूरी होगी 11 मीटर, और आपको 11,000 मीटर तय करना है। एक चक्कर में 11 मीटर तय करते हो तो 1000 राउंड यानी कि रोटेशन लगाने पड़ेंगे, 1000 चक्कर करने पड़ेंगे। कितना करना पड़ेगा? 1000 चक्कर। बोलो ठीक है क्या? ऐसे ही तेज कैलकुलेशन करनी होगी तुमको एग्जाम में भी, मॉक में भी। लोग कहते थे ना मॉक में नंबर नहीं बढ़ रहे, क्या अभी ईमानदारी से बताना तुमने मॉक में ऐसा स्पीड लगाई थी क्या? अगला सवाल, सवाल नंबर 22। चलिए देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर 22 आ गया है। क्वेश्चन नंबर 22। 17 बोगी वाली अंदर से जुड़ी एक ट्रेन के बीच के एक डिब्बे में एक खेमचे वाला है। खेमचे वाला कुछ होता होगा, नहीं पता मुझे। बीच में 17 बोगियों के बीच में, यानी कि 8 इधर से छोड़िए, 8 इधर से छोड़िए, यानी कि वो 9वीं बोगी में है, यहां पर है बीच में, ठीक। आगे बढ़ते हैं। वह 6 डिब्बे पीछे जाकर अगले स्टेशन पर उतर जाता है, 6 डिब्बे पीछे जाकर। तो यहां से अगर वो 6 डिब्बे पीछे जाएगा तो 9 और 6 15वें डब्बे के पास जाकर वो उतर जाएगा, ठीक है, 15वें डब्बे के पास।
अगर वह इंजन से लगे तीसरे डब्बे में चढ़ जाए, यहां पर कहीं इंजन होगा, उसके बाद 1 2 तीसरे डब्बे पर चढ़ जाए, तीसरे डब्बे में चढ़ जाता है तो अपने पहले स्थान से कितने डब्बे दूर है? ये तीसरा डब्बा है, तीसरे डब्बे में चढ़ गया तो पहला वाला स्थान क्या था उसका? पहला वाला स्थान तो ये था, इससे कितनी दूर है? तो 3 और 9 के बीच की दूरी कितनी आएगी सर? वो 6 डब्बे दूर है। सवाल का उत्तर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 6 डब्बे दूर है। Correct answer option number B. ये सवाल था, देखने में कितना खतरनाक लग रहा था कि ये डिब्बा वो बोगी, 3 डिब्बे आगे 6 डिब्बे पीछे, उतरेगा फिर क्या होगा, चढ़ेगा फिर क्या होगा। अरे छोड़ो यार, हैं, सवाल को सवाल के तरीके लो, तुम कहाँ डिब्बे बोगी में परेशान हो मेरे भाई। ठीक है, क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लेना जरूर। 17 नंबर, उसके बाद 22 के बाद 23 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23। 23 और 100 के बीच ऐसी कितनी प्राकृतिक संख्या है जो 6 से डिवाइड होती है? तो 6 से दोनों को डिवाइड करिए, 6 से 3 बार हो जाएगा, 6 से 18 बार हो जाएगा, है ना, 16 बार, सॉरी 16 बार हो जाएगा। तो 13, 3 और 16 के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी? 13, यानी कि 23 और 100 के बीच में ऐसी 13 संख्याएं होंगी, ऑप्शन नंबर डी, जो कि 6 से डिवाइड होंगी, 13। और नेक्स्ट सवाल नंबर 24, ठीक, सवाल नंबर 24 पर आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 24, 2236 रुपए की एक राशि को ए, बी और सी के मध्य इस प्रकार बांटा गया है कि ए को सी का 25% अधिक प्राप्त हुआ, ए को सी से 25% अधिक प्राप्त हुआ, ए को सी से 25% अधिक प्राप्त हुआ। तो कहने का मतलब अगर इसको 4 मिला तो इसको 5 मिला, ठीक। आगे, और सी को बी से 25% कम प्राप्त हुआ, सी को बी से 25% कम प्राप्त हुआ। तो अगर इसको सी को बी से 25% कम प्राप्त हुआ तो 25% मतलब 1/4, अगर इसको 4 मिला है तो 25% कम यानी कि इसको 3 मिला होगा। अब 4 और 3 है, ऊपर वाली संख्या में 3 से गुणा, नीचे वाली संख्या में 4 से, तो ये 15, ये 16, ये 12, तीनों के रेशियो आ गए 15, 16, 12। राशि में ए का हिस्सा पूछ रहा है यानी 15 का मान पूछ रहा है। टोटल कितना है? 15, 16, 31, 10, 41 और 2 43, 43, और ये बराबर था 2236 के। सॉल्व करिए कितनी बार जाएगा और बताइए क्या आएगा, फटाफट बताओ। 43 गुणे 5 कितना होता है? 215। 43 गुणे 5 215, 215, 43 गुणे 5, 5 बार गया 215, यहां से बचेगा 215 के बाद 8, 43 दूनी 86, 52 गुणे 15, 15 दूनी 30, 0 3, 15 15 75 और 3 78, यानी कि उसका हिस्सा कितना होगा 780 रुपये। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, 780 रुपये उसका हिस्सा हो जाएगा, किसका? ए का। Option number C is right for this question. Next, अगला सवाल देखिए, देख पा रहे हो ना सभी लोग? हाँ या ना का जवाब तो देते रहो, कमेंट तो करते ही रहो कम से कम।
एज पर आखिरी क्वेश्चन आया, एज पर अपना पहला क्वेश्चन आज की उस सवाल में, ठीक है। चलिए देखिए, एज पर 4 वर्ष पहले 6 सदस्यों के परिवार की औसत आयु 25 वर्ष थी। 4 वर्ष पहले 6 सदस्यों के 25 छक्का 150, 150 कितने वर्ष पहले थी? 4 वर्ष पहले, सभी 6 सदस्यों के। तो 6-6 सदस्य अगर 4 साल जोड़ कर आएंगे तो वर्तमान में 24 साल ज्यादा होगा, यानी कि उन सभी की वर्तमान उम्र जो टोटल आएगी वो 174 साल आ जाएगी। इसी बीच परिवार में एक बच्चे का जन्म हुआ तो लोग हो गए 6 से 7 और औसत आयु अभी भी वही है, यानी 25 की ही औसत आयु है और लोग हो गए हैं 7, तो 25 सत्ते 175, यानी कि अब 7 लोगों की टोटल उम्र कितनी है 175, जिसमें 6 लोगों की क्या है 174। तो बच्चे की उम्र अगर पूछी जाएगी तो क्या मिल जाएगी? 1 वर्ष का होगा बालक। बच्चे की उम्र क्या होगी? 1 वर्ष। ऑप्शन नंबर सी इसका भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, option number C. Next 25 number के बाद 26 number, question number 26 time and work से ये भी है, बहुत बढ़िया से सवाल है, कलेक्शन बड़ा प्यारा रहता है, मुझे इस बात का बड़ा गर्व रहता है हमेशा कि मेरे क्वेश्चन का कलेक्शन बड़ा प्यारा, और इसी बात का प्रमाण है कि भाई क्वेश्चन मेरे एग्जाम में फंस रहे हैं और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। ए किसी कार्य को 12 दिन में कर सकता है जबकि बी 15 दिन में कर सकता है। ए के 3 दिन काम करने के बाद बी भी जुड़ता है। सुनो, ए और बी ये 12 दिन में, ये 15 दिन में कर सकता है, तो एलसीएम आएगा टोटल काम 60, इसका 5 है, इसका 4 है। अभी क्या कह रहा है सुनिए, ए के 3 दिन काम करने के बाद, सुनो, अगर ए 12 दिन में काम कर सकता था और 3 दिन काम कर लिया तो काम का कितना हिस्सा कर लिया होगा इसने? काम का 1/4 हिस्सा कर लिया होगा। अब शेष काम को करने के लिए, शेष काम 1/4 हो गया तो बी भी आ गया। इसका 1/3/4 निकालते हैं, इसका 3/4 कितना होगा? 45 काम। इस 45 काम को करने के लिए ए के साथ बी भी आ गया, तो ए के साथ बी भी आने का मतलब 5 + 4 9 से काम हुआ, तो 9 से 45 काम होने में 5 दिन लगेंगे। और ये है ऑप्शन नंबर सी में आंसर, ऑप्शन नंबर सी इसका भी जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी। बस इतना ही करना है, लिखने की ज्यादा जरूरत ही नहीं है, इतना ही करना है, नहीं लिखना है ज्यादा। तुम ज्यादा लिख के क्या करोगे। 27 number question, question number 27, चलो देखो, 200 मीटर ऊंची एक पहाड़ी की चोटी को किसी टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण 30 और इसके पाद का अवनमन कोण 60 है। ये है, रुको, चलो देखो, सुनिए, ये पहाड़ी है, ऐसे करके बना है, 200 मीटर ऊंची पहाड़ी की चोटी है, 200 मीटर ऊंची पहाड़ी की चोटी से किसी टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण, ये जो है टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण 30 डिग्री और उसके पाद का अवनमन कोण ये जो है ना ये 60 डिग्री है, ऐसा बोला है सवाल में। टावर की ऊंचाई ज्ञात करो, ये आपको बताना है, बहुत ध्यान से सुनना। मैं इस वाले ट्रायंगल को लेता हूं जिसमें 60 डिग्री बन रहा है, तो अगर एंगल 60 डिग्री बनता है तो लंब और आधार के बीच का रेशियो क्या होता है, √3:1। क्या होता है, √3:1। तो कहने का मतलब अगर 200 की वैल्यू √3 के बराबर है, ये जो लंब है ये अगर 200 के बराबर है, √3 का मान अगर 200 के बराबर है, या इसको मैं ऐसे कह दूं कि ये √3 है, तो 1 की वैल्यू क्या होगी, 200/√3, यानी कि आधार आ गया 200/√3। तो अगर ये 200/√3 है तो ये भी सेम वही होगा 200/√3। एंगल 30 डिग्री में क्या होता है, जब एंगल 30 डिग्री का होता है तो लंब और आधार का जो रेशियो होता है वो 1:√3 होता है। कितना होता है, 1:√3 होता है। बात को बहुत ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो अब √3 किसके बराबर हो जाएगा, 200/√3 के। तो मैं ये कह सकता हूं कि √3 का मान अगर 200/√3 है तो ये आपको दे देगा क्या, 3 यहाँ पर आ जाएगा 200/3, कितना दे देगा, 200/3। तो ये 200/3 हो जाएगा √3 का मान। तो 1 की वैल्यू आ जाएगी आपकी 200/3, यानी कि इतना हिस्सा जो है ये वाला हिस्सा ये हो गया 200/3। अब पूरे 200 में से 200/3 घटा देंगे तो हमारे पास ये हिस्सा आएगा जो कि इसके बराबर होगा। तो देखो 200 में से अगर हम 200/3 घटा देते हैं तो 600 में यानी कि 400/3 हो जाएगा, और 400/3 ये हिस्सा आ जाएगा, और 400/3 को लिखा जाता है 133 सही 1/3। Option number C correct answer है। क्या है, option number C is right answer, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट अगला सवाल देखिए, 28 number question, question number 28। 72 degree 40 minute का मान रेडियन में क्या होगा? तो 72 डिग्री 40 मिनट का, 40 मिनट को पहले आप उसमें बदल लो, यानी कि 2/3, 3 दूनी 6, 3 सत्ते 21, 216 और प्लस 2, 218/3 डिग्री है। इसको बदलना है मुझे रेडियन में, तो पाई बटे 180 से मैं मल्टीप्लाई कर लूंगा। किससे मल्टीप्लाई? पाई बटे 180 से, है ना। क्या किसी से कट रहा है? देख लेते हैं काट पीट के, देखो किसी से अगर कटता हो, कट रहा है, 2 से कट रहा है, 2 से कितनी बार 90 बार, 2 से कितनी बार 109 बार, तो ऊपर आया 109 पाई और नीचे आया 90 गुणे 3 यानी कि 270। रेडियन में बदलने पर क्या आएगा, 109 पाई बटे 270, 109 पाई बटे 270। Option number A is right, option number A correct हो जाएगा, ठीक है ना।
29 नंबर, बहुत बढ़िया सवाल है। Question number 29, question number 29। 8 centimetre त्रिज्या वाले एक वृत्त का केंद्र O है। देखो सुनो, 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का केंद्र O है तथा 8 सेंटीमीटर व्यास वाले दूसरे वृत्त का केंद्र B है। 8 सेंटीमीटर व्यास वाले दूसरे वृत्त का केंद्र, ये व्यास है 8 सेंटीमीटर, तो इसकी त्रिज्या 4 हो जाएगी, इसका केंद्र B है, ठीक है। यहाँ पर केंद्र A था, चलो A था। यदि दोनों वृत्त बाह्य रूप से एक दूसरे को स्पर्श करते हो, बिल्कुल ठीक है कि बाह्य रूप से स्पर्श करते हो, तो AB व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? AB व्यास, तो AB की लेंथ आपको टोटल कितनी दिख रही, 8 + 4 12, यानी कि अगर 12 व्यास है तो उसकी रेडियस हो जाएगी आधी, यानी 6। 12 व्यास तो रेडियस 6। अब 6 सेंटीमीटर रेडियस वाले का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर से 36 पाई। यहां पर आंसर 64 पाई आ भी रहा है, मैं जान रहा था बच्चे आंसर देंगे क्योंकि इनके दिमाग में 8 8 दोनों बार घूमता दिखेगा, मैं समझ गया था कि आंसर मिलेगा 8 8। वो इस वाले 8 जो कि व्यास दिया था ना, इसको भी त्रिज्या एज्यूम कर लेंगे क्योंकि पहले में त्रिज्या कह दिया था। देखो आंसर आ रहा है 8 64 आ रहा है। वापस मत लो, वापस मत लो ना, ऐसा मत करो, वापस मत लो, आने दो, आ रहा है अगर तो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलता हूँ। 30, क्वेश्चन नंबर 30 पढ़िए, आंसर बताना है। पसीना देखो, मेहनत का पसीना है, मेहनत का। चलिए 30 किलोमीटर सवाल, 30 नंबर सवाल है। अच्छा, किसी शंकु का टेंट का आयतन 1232 है, चलो अच्छी बात कह दिया, और आधार का क्षेत्रफल 154 है। तो शंकु का जो आधार होता है ये वृत्त शेप का होता है, यानी कि अगर इसका क्षेत्रफल 154 है, वृत्त का क्षेत्रफल अगर 154 होता तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था इसकी रेडियस कितनी होती है 7, याद है। और इसमें अगर पेरीमीटर पूछ दिया जाता तो ये 22 होता है। कुछ डेटा होते हैं जो याद करने पर काफी काम कर देते हैं। तो इसका मतलब अगर मुझे ये पता है कि अगर इसका एरिया आपको नीचे वाले हिस्से का एरिया अगर 154 था तो मुझे पास रेडियस आ गई है 7। आयतन दिया था, शंकु का आयतन क्या होता है 1/3 पाई आर स्क्वायर मतलब 49, एच का पता नहीं, और ये बराबर है 1232 के। सॉल्व करके काम खत्म करते हैं। 7 सत्ते 49, ठीक है, 11 दूनी 22, 11 से इसको 11 एकम 11, 11 एकम 11, 11 दूनी 22, ठीक है। और थोड़ा सॉल्व करते हैं, कुछ होगा सॉल्व होना चाहिए ना। 7 एकम 7, 7 छंग 42, 2 से काट दो इसको कितनी बार, 2 8 16, 8 3 24, यानी एच आ गया 24। तो रेडियस 7 आ गई, हाइट आ गई 24, 24 7 से इसकी तिर्यक ऊंचाई आ जाएगी 25, ठीक। ये बात यहां तक कंफर्म हो गई। तिर्यक ऊंचाई आ गई 25, 7 24 25 की ट्रिपलेट होती है, कल बताया था।
पूरे टेंट को बनाने के लिए कितने मीटर लंबे कपड़े की आवश्यकता होगी जो कि 2 मीटर चौड़ा है? कितने मीटर लंबे कपड़े की आवश्यकता होगी, यानी इसका कर्व सरफेस एरिया जो कि पाई आर एल होता है। और ये जो क्षेत्रफल आएगा, कह रहा है इसकी चौड़ाई 2 मीटर थी, तो मैं 2 से डिवाइड करके इसकी लंबाई निकाल लूंगा। यहां पर लंबाई पूछ रही कितने मीटर लंबे कपड़े की। मैंने कहा पाई आर का मतलब 7, एल का मतलब 25 और नीचे मैं 2 लिख ही देता हूं डायरेक्ट डिवाइड करके। 7 से 7 खत्म, 2 से 11 खत्म, 25 गुणे 11 कितना मिलता, 275 आपका आंसर हो गया, 275 आपका आंसर हो गया कि उसकी लंबाई होगी 275 मीटर। ठीक है, उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपको 30 क्वेश्चन की अच्छी लगी होगी और कराने का ढंग उससे भी बेहतरीन लगा होगा। देखो क्लास का फीडबैक आप लोग जरूर दिया करो कि क्लास आपको कैसी लगी है, आपको इस क्लास में और क्या चाहिए, ये सारी चीजें बताओ। कैलकुलेशन के जो मेरे तरीके हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं, ठीक है, स्पीड क्या आप मैच कर पा रहे हो, ठीक, इन सब चीजों का फीडबैक दिया करो। चलिए कल फिर मुलाकात होगी आपकी अपने समय शाम को 5 बजे से। तब तक अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।